Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे dal fry, लेकिन इस dal fry को हम बची हुई दाल से बनाएंगे। अक्सर जब भी हम घर पर दाल बनाते हैं तो वो बच जाती है, तो इस दाल में थोड़े से स्पाइसेस और कुछ Ingredients ऐड करके हम इसे चटपटी और स्वादिष्ट बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो लेफ़्ट ओवर दाल की dal fry बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में तीन tbsp तेल गरम कर लेंगे और इसमें हाफ टी स्पून राई ऐड करेंगे। अगर आप इसे और भी मज़ेदार बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप तेल के साथ थोड़ा सा बटर भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि तेल और बटर की आधी आधी क्वांटिटी ऐड कर दें। राई के चटकने के बाद हमने इसमें हाफ tsp जीरा ऐड कर दिया। अब ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आपको लहसुन और अदरक का फ्लेवर पसंद हो तो आप इस स्टेज पर बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ अदरक भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। और लहसुन का कलर चेंज हो जाने के बाद आप इसमें प्याज और हरी मिर्च ऐड कर दें। तो इस तरह से प्याज का कलर थोड़ा सुनहरा होने लगे तब तक हमने इसे फ्राई कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने ऐड किया एक tsp पाव भाजी मसाला। आप यहाँ पर पाव भाजी मसाला की जगह एक tsp जितना सांभर मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और इसे बढ़िया सा कलर देने के लिए हाफ tsp कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। इस तरह जब प्याज के साथ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे तो इसे बहुत ही बढ़िया कलर मिलेगा। लेकिन अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इसे स्किप कर दें। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इस स्टेज पर थोड़ा सा नमक ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर ऑलरेडी पकी हुई दाल लेंगे तो उसमें नमक तो होगा ही, तो अगर ज़रूरत ना हो तो ना ऐड करें। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद जो बची हुई दाल है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो दो कप जितनी बची हुई दाल हमने इसमें ऐड कर दी है। और इस dal fry को हम हाई फ्लेम पर बनाएंगे, क्योंकि हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। आप यहाँ पर इसे कवर करके भी पका सकते हैं या फिर इस तरह खुले में पका लें। तो हमने इसे पैन में बनाया है क्योंकि दाल की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा थी। अगर दाल की क्वांटिटी थोड़ी कम हो तो आप इसे तवे पर ही बनाइएगा, तो ये और भी मज़ेदार लगेगी। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे बीच-बीच में चेक कर लिया और इसे हाई फ्लेम पर पकते हुए पाँच मिनट हो चुकी है और ये मज़ेदार सी dal fry बनकर बिल्कुल तैयार है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें हरा धनिया ऐड करके इसे मिला लेंगे और सर्व कर लेंगे।
वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।